प्रेस अलट एपर आज का वीडियो है लोनावला की स्ट्रीट फूड के ऊपर वैसे तो लोनावला में बहुत सारे स्ट्रीट फूड है लेकिन हम आपको लेके जाएंगे लोनावला और वो फेमस क्यों है चलिए देखते हैं आगे की वीडियो में तो फिर देख किस बात की लेट्स गेट स्टार्टेट इस फूड ट्रक का नाम है लखनुई जाएका आप जैसे ही लोनावला की में सिटी में एंटर करेंगे आपके लेफ साइड में आएगा पिकाडल ए रिजॉर्ट जस्ट उसके ओबसिट में आपको लाइन से बहुत सारे फूड ट्रक्स दिखेंगे बड़ आप लखनुई जाएका में ही आना गैस यहाँ पर इस तरीक से सिगडी में वो खाना पकाते हैं यह पहले से ही मैरिनेटेट होता है तो जो भी आपको डिश चाहिए होती है आपके सामने उसे वो बार्बिक्यू करते हैं और आपको फ्रेश सर्व करते हैं यहाँ पर आप आकर खा सकते हैं यहाँ बैठने की स चिकन लॉली पॉप और बहुत कुछ मिल जाएगा जैसे कि आप मेनू में देख सकते हैं आपको चिकन, माटन, फिश, इनफाक्ट बिर्यानी और पराठा भी मिल जाएगा होटल में खाना अलग बात है लेकिन इस तरीकी के स्टीट फूट की बात ही कुछ और है इसे देख के बहुत से लोगों के मुँमे पानी जरूर आ रहा होगा मुँमे पानी से याद आया अगर आप लुनावला आ रहे हैं और धाबा स्टाइल खाना खाना चाहते हैं तो हमने उसका भी वीडियो बनाया है आप चाहे तो आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं इनफेक्ट उसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी है और आपको एंड स्क्रीन में भी देखने मिल जाएगा तो ये वीडियो आकरे तक देखिएगा और अगर आप मेरी तरह नौनवेच के शौकीन है तो इस तरीकी का स्ट्रीट फूट लोनावला में जरूर एंजॉय कीजिएगा आप जो ये देख रहे हैं ये है चिकन सीख कबाब तो चलिए इससे ट्राइ करते हैं अब बार याती टेस्ट करने की बहुत इस्ट है बहुत जूसी है में चीज़ के खड़क बिल्गूल भी नहीं है अंदर से बहुत सॉफ्ट है आप चाहें तो रोटी पराटा जिसके साथ भी चाहें खा सकते हैं या फिर मेरी तरह ऐसा रूखा का सकते हैं फ्रेंट्स ये 9 सल पुराना है और कहा जाता है कि लुनावला का सबसे पहला फुट ट्रक ये है यूजिली इनकी टाइमिंग शाम के चार बजे से रात के बारा बजे तक रहती है बट डू टू कोविन ये चार से दस बजे तक खुला रहता है अब बार यादी है लाहुरी टिक्के की बहुत सॉफ्ट है बहुत जूसी है साथ ही साथ में मसाले इतने मस्त है चटपटे एक दम बिल्कुल बहुत इसकी चटनी के साथ चटनी के साथ और प्यास के साथ मिला के गाए आप आप तो यह जरू ट्राइ करें पराठा बहुत ही सॉफ्ट है और बहुत ही गरब है पर तेस्ट बहुत अच्छा लग रहा है एक दम फ्रेश लग रहा है या आप कबाब के साथ खा सकते हैं अब बारी है चिकन टिका गए बहुत ही गरभ है बहुत ही सॉफ्ट है और बहुत अच्छे से मसाले में यह मैरिनेट हुआ है और यह खाते ही मूँ में गल जाता है इससे पता चलता है कि बहुत फ्रेश है यहां पर लाइन से और भी स्ट्रीट फूड्स है जैसे कि श्वर्मा और और भी फूड ट्रक्स आपको मिल जाएंगे ट्रस्ट में गईस हमने और भी ट्राइ किया है तभी हम आपसे एक्सपिरेंश शेयर कर पा रहे हैं जिसे कि आप देख सकते हैं यहां पर भी बहुत सारी डिश रखी हुई है मगर हर वो चीज जो अच्छी दिखती है ज़रूरी नहीं कि उनका टेस्ट अच्छा हो मैंने और किया था दो लेक पीस गाइस 45 मिनिट्स के बाद मुझे मिला और टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं था इसलिए नहीं कि हम लखनवी जाइका में खा रहे हैं तो हम उसकी तारीफ कर रहे हैं मैंने और भी जगे ट्राइ किया है और टेस्ट हमको उतना अच्छा नहीं लगा जैसे कि आप देख सकते हैं मैं डीटेल्स में आपको आगे की वीडियो में शेयर करूँगा कि हमारा एक्स्पिरियंस बाकी जगे पे कैसा था यह चिकन मैंने लिया था यहां से नहीं लखनौई वाले से नहीं उसके भी पीछे से जैसे कि आप देख सकते हैं इस चिकन पूरी जल चुकी है और टेस भी बहुत जादा नमक है इसके अंदर अब उतना खास नहीं है तो मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आप आते हैं तो आप यह जो लखनौई जाइका अभी यहां है आजू बाजू जादा ना भूमे क्यों कि दूसरी जगे से तो मेरा एक्स्पिरियंस उतना और भी चीज़े जो खाई हैं मैंने पराटे वगएरे खाएं जो भी टिक्कर वगएरे जो भी उनके पास में इनके पास में वराइटीज भी जादा और यह अच्छे से बनाते हैं इसका तो हम लोग ने ट्राइ किया बट नमक बहुत जादा है इसके स्मूद अब अब आपको थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो इसे जदा से जदा शेयर करें इसे लाइक करें और अगर आप भी लोनावला में ऐसा किसी स्ट्रेट फूट को जानते हैं तो हमें कमेंट सक्षिन में जरूर बताएं ताकि उसे भी हम नेक्स ट्राइम जरूर ट्राइ करें साथी अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमें सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा हम फेस्बूक और इंस्टाग्राम पे भी है जहां मैं वो मैंने डॉक से रेटेट बहुत से नियो प्रेट्स डालते रहते हैं तो आप हमें उस पर भी फॉलो कीजिए बहुत जन्द हाज़र होंगे नए वीडियो के साथ तब तक खुश रहों खुश रहें दों प्रेट्स डालत बाई